Hello everyone, very good morning dear student. Student now take out your maths book. सारे बच्चे अपनी मैथ्स की बुक ओपन कर लेंगे। So let start chapter seven में आज क्या पढ़ेंगे बेटा? मेजरिंग वेट यूजिंग balance, वजन का उपयोग संतुलन को मापने के लिए, वजन का उपयोग वेट करने के लिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर बेटा आप देख रहे होंगे एग्जाम्पल में कैसे वजन किया गया है पैन में। चलिए देखते हैं। We use a balance to find weight. The balance shown below is a beam balance. If the balance has both pen at the same level, then the weight of the objects on both pen are equal. If the bal- balance tilts, the pan which tilts to the lower level is heavier. Means हम वजन को खोजने के लिए एक संतुलन का उपयोग करते हैं, जैसे नीचे की दिखाया गया है, ठीक है। किरण संतुलन में है, यदि संतुलन में एक ही स्तर पर दोनों पैन है, जैसे ये सेकंड वाला बेटा देखिए दोनों पैर क्या है, इक्वल है, दोनों पैन इक्वल है। अगर एक ही संतुलन में है दोनों पैन तो वो इक्वल होगा। यदि संतुलन झुकता है, मीन्स यदि संतुलन झुकता है बेटा तो वो पैन निचले स्तर तक झुकता है, जैसे ये वाला, ये क्या है, पैन झुक रहा है तो इसका मतलब ये लोड भारी है, मीन्स हैवी मीन्स भारी होता है और लाइट मीन्स क्या होता है बेटा, हल्का होता है। इसको मैंने आपको पहले भी बता दिया है, है ना बेटा। तो हैवी वाला पड़ना झुक रहा है तो ये हैवी एंड ये लाइट। यदि वह भारी होता है तो हैवी और यदि लाइट है तो लाइट पलड़ा में ऊपर की ओर होगा, है ना। तो यहाँ पर ऐसे ही choose pair of object from the list given below, draw the objects on the pan to show which is heavier, lighter are equal in weight. Write S for heavy, L for light and E for equal in the given boxes. आपको बेटा यहाँ पर चूज करके ये आपको इसमें पैन में क्या करना है, ड्रॉ करना है एंड यहाँ इस बॉक्स में जो हैवी है उसे यहाँ वो एच से करेंगे, ठीक है, एच से प्रदर्शित करेंगे और जो यल है उसे L, L, L means light, light से मीन्स लाइट लिखेंगे। यहाँ पर देखिए इक्वल है तो यहाँ पर क्या होगा बेटा, ई से करेंगे, ठीक है। ये पेन देखिए दोनों इक्वल है। आपको बट फिगर भी बनाना है, इसमें क्या करना है आपको फिगर बनाना है। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल में देखिए बेटा फिगर बना हुआ है ना, तो आपको सारे पेन में फिगर बनाना है। इक्वल वाला फिगर इक्वल में बनेगा, ओके। जो इक्वल वाला होगा बेटा यहाँ से आपको देख करके बनाना, बट आप ये काम स्वयं करेंगे क्योंकि इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैंने, अ, ये हैवी और लाइट बताया है ना। तो जैसे आपको बेटा यहाँ पर देखिए यहाँ पर इक्वल है तो यहाँ पर इक्वल वाला फिगर देख करके इस पेन में ड्रॉ करेंगे। एंड जो हैवी होगा बेटा, वो हैवी यहाँ पर, और जो लाइट होगा बेटा, वो लाइट यहाँ पर ड्रॉ करेंगे फिगर। ठीक है, यहाँ पर भी लाइट होगा, यहाँ पर क्या होगा, लाइट होगा, क्योंकि इसका पलड़ा ऊपर और जो नीचे की ओर होता है उसका पलड़ा क्या होता है, भारी, मीन्स उसका पेन हैवी होता है। यहाँ पर भी हैवी बनेगा, है ना बेटा, हैवी यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर लाइट बनेगा। तो इसे आपको देख करके फिगर पेन में ड्रॉ करना है। सारे बच्चे कर लेंगे ये काम, ठीक है। आपको एग्जाम्पल में भी दिया गया है और इसे आपको सेल्फ करना है, ठीक है। इतना काम आप कर सकते हैं, है ना बेटा, इतना समझदार है आप करेंगे, ठीक है। इसे आपको पेन कैसे करना है, यहाँ पर, यहाँ पर भारी वाला रहेगा इस पेन में, भारी वाला यहाँ पर फिगर ड्रॉ करेंगे और यहाँ पर हल्का वाला, मीन्स यहाँ पर हल्का वाला फिगर ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर भी अगर इक्वल है तो दोनों इक्वल सेम, मीन्स जो इक्वल होगा जो फिगर वो यहाँ पर ड्रॉ होगा, तो यहाँ पर दोनों में ई राइट करेंगे, ठीक है। क्या राइट करेंगे, ई, क्योंकि ई फॉर इक्वल बराबर, तो यहाँ पर ई राइट करेंगे। यहाँ पर भी यल राइट करेंगे। क्यों यल राइट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हल्का है और ये हैवी है, तो यहाँ पर हैवी पेन में हैवी ड्रॉ करेंगे पिक पिक्चर, ठीक है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भारी है तो यच, यच से यहाँ पर हैवी फिगर ड्रॉ करेंगे और यहाँ पर यल लाइट फिगर ड्रॉ करेंगे। समझ में आया बच्चों, कर लेंगे सारे बच्चे, ऐसे ही आपको करना है। Okay class, thank you, have a nice day.